नमस्कार दोस्तों, Alka's Kitchen में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बेसन की बर्फ़ी की Recipe, जिस आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है और यह कितनी बहुत सॉफ्ट बनी है। आने वाले रक्षाबंधन पर आप भी बनाइए और अपने भाई का मुंह मीठा इसी से करवाइए। सर्दियों में भी बेसन की बर्फ़ी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसके लिए मैंने लिया है 500 ग्राम मैदा। इसमें 250 ग्राम मैदा पतला है और 250 ग्राम बेसन मोटा है। आपको अगर मोटा बेसन नहीं मिलता तो आप पतला भी ले सकते हैं या दोनों एक जैसा भी ले सकते हैं। 270 ग्राम घी लिया है, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम और डाल लेंगे। मीठा लिया है, मीठे में मैंने ये बूरा लिया है, आप देसी खांड या पाउडर शुगर भी ले सकते हैं। ये बादाम और पिस्ता की कतरन है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं बेसन की बर्फ़ी। इसके लिए हम लेंगे एक मोटे तले वाली कढ़ाई। मोटे तले वाली कढ़ाई लेने से नीचे भूनते भूनते नीचे लगता नहीं है। इसमें मैंने डाल दिया है ये घी। घी को हम गर्म होने देंगे और घी गर्म होने पर हम डाल देंगे इसमें बेसन। बेसन को हम धीरे-धीरे भूनना शुरू करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनना है इसे। पहले चलाने में, कड़छी चलाने में थोड़ा हमें ये मुश्किल लगेगा, लेकिन बाद में धीरे-धीरे ये बहुत आसानी से हिलना शुरू हो जाएगा। बेसन अच्छे से भूनना शुरू हो जाएगा। हमें इसे बिल्कुल ही लो फ्लेम पर भूनना है, बिल्कुल भी फ्लेम को हाई नहीं करना है। बेसन को जितना हम अच्छे से भुनेंगे हमारी बर्फ़ी उतनी ही स्वादिष्ट बनेगी। धीरे-धीरे हिलाते रहेंगे। मैं आपको इसे सारी स्टेज दिखाऊंगी। वीडियो लंबा ज़रूर है लेकिन आप पूरा ज़रूर देखिएगा ताकि आपको अच्छे से पता चले कि बेसन को किस तरह से भूनना है और कितना भूनना है। हमें इसे धीरे-धीरे भूनते रहना है इस तरह से। अभी ये थोड़ा ड्राई है, ये देख सकते हैं आप। अभी बिल्कुल इसे चारों तरफ से हिलाते हुए भूनना है हमें ताकि कि इस बेसन में कहीं भी कच्चापन ना लगे। इसमें हम 2 से 4 चम्मच घी और डालने वाले हैं क्योंकि ये अभी थोड़ा ड्राई लग रहा है। इस तरह से देखिए, टोटल 275 ग्राम घी हो जाएगा ये हमारा।
इस देखना, अभी दो मिनट के बाद हमें इसे भूनने में बहुत आसानी होगी। ये एकदम घुल जाएगा धीरे धीरे। मार्केट से लाई हुई मिठाइयों से भी ज़्यादा स्वादिष्ट घर की मिठाइयाँ बनी होती हैं। हम क्योंकि हम इन्हें बहुत प्यार से बनाते हैं और बिल्कुल सफाई का ध्यान रखते हुए बनाते हैं। आजकल जिस तरह से माहौल चल रहा है उसमें तो घर का बना हुआ ही बेस्ट होता है। ये देखिए, हमें इसे चारों तरफ से धीरे धीरे हिलाते रहना है और इसका अब कलर भी चेंज होने लगा है। इसको हिलाने से रुकना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से लगना शुरू हो जाएगा। नीचे से अगर थोड़ा भी जल गया तो पूरी बर्फ़ी का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, ये अभी इसको कितना आसानी से हम हिला पा रहे हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बन गया है। इस तरह से धीरे धीरे हिलाते हिलाते मुझे लगभग 20 से 25 मिनट हो चुके हैं इसे हिलाते हुए। फ्रेंड्स, आपको मैं एक टिप भी बताऊंगी कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा बेसन पूरी तरह से भुन चुका है। कलर तो चेंज हो रहा है, लेकिन कई बार पूरा बेसन भुनने पे हमें लगता है कि हल्का सा कच्चा रह गया है। तो उसके लिए हम बहुत ही आसान है, एक कटोरी में हम थोड़ा सा मीठा ले लेंगे, बूरा जो हमने मीठा डालने के लिए लिया है या आप जो भी लेंगे, उसमें ये थोड़ा सा बेसन हम डालेंगे। मीठा ऐड करने से हमें अच्छे से पता चल जाता है। इसे टेस्ट करके देखिए, चीनी के साथ मिलने पर इसमें पूरी तरह से पता चल जाएगा कि मीट कच्चा है कि नहीं। मेरा बेसन लगभग होने ही वाला है, सिर्फ पाँच मिनट और मैं इसे भूनने वाली हूँ। इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। अभी आधे ही डालेंगे ताकि साथ-साथ ड्राई फ्रूट्स भी रोस्ट हो जाएं। इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। ड्राई फ्रूट्स का एकदम रोस्ट किए हुए क्रंची लगेंगे। बेसन जब आपका भुन जाए, तो भुनने वाला हो, दो पाँच मिनट पहले ही ड्राई फ्रूट्स ऐड कीजिएगा। और साथ में डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर, जिसमें इससे बहुत अच्छी खुशबू आएगी।
मुझे इस बेसन को भूनने में टोटल 45 मिनट्स का समय लगा है। और ये देख सकते हैं आप पूरा बेसन भूनकर कितने अच्छे से तैयार हो गया है। एकदम कलर भी इसका बहुत अच्छा आया है। अब हम इसे फ्लेम से उतार देंगे। अभी इसमें हमें चीनी ऐड नहीं करनी है, इसे हम नीचे उतार कर रख देंगे क्योंकि ये खुद से भी थोड़ी कुकिंग होगी इसमें। अभी ये बहुत हीट है इसके अंदर। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद ये थोड़ा ठंडा हो चुका है तो हम इसमें मीठा ऐड कर रहे हैं। मीठा आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिएगा। मेरा लगभग 300 ग्राम के करीब बूरा लगा है इसके अंदर। अगर आपके पास देसी खंड है तो आप वो डाल लीजिएगा, नहीं तो चीनी को पीस कर उसको मिक्स मिक्सर ग्राइंडर में उसका पाउडर बना लीजिए और वो डाल दीजिए। इस तरह से हमारी ची ये देखिए चीनी अच्छे से मिक्स हो गई है। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसके लड्डू भी बना सकते हैं, बहुत आसानी से लड्डू बन जाएंगे। लेकिन मैं इसकी बर्फ़ी बना रही हूँ तो इसके लिए मैंने एक प्लेट को ग्रीस कर लिया है और इसमें हम अपने सारे मिश्रण को अच्छे से फैला देंगे और एक सार कर लेंगे। बिल्कुल बराबर लेवल करना है ताकि बराबर बराबर पीसेस कटें इसके। हाथ से भी फैला सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने एकदम फैला लिया है। जो बाकी ड्राई फ्रूट्स बचे थे वो इसके ऊपर फैला देंगे और अच्छे से इसको सेट होने के लिए रख देंगे। गर्मी का मौसम है तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, सर्दियाँ में ये बर्फ़ी बहुत जल्दी जम जाती है। बेसन तो वैसे ही हमारे लिए बहुत हेल्दी होता है, तो besan ki barfi सभी को पसंद आती ही आती है। ये देखिए हमारी besan ki barfi जमकर एकदम रेडी हो गई है। मैंने इसे तीन घंटे के लिए रख दिया था। तीन घंटे में ये बहुत अच्छे से जम गई है और अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। नाइफ़ को बिल्कुल नीचे तक लेकर जाइए कट करने के लिए, वरना आपके पूरे पीसेस नहीं आएंगे, आधा नीचे ही रह जाएगा। पूरा नाइफ़ को नीचे तक लेकर जाइएगा। इस तरह से हमें अपने पीसेस कट लेने हैं, चाहे आप रेक्टेंगल शेप में काटिए और चाहे चौरस पीस बनाइए। मैं इसके चौरस पीस बना रही हूँ इस तरह से। बहुत आसानी से कट जाएगी, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और पीसेस भी आपके नीचे से कट होने की वजह से पूरा पीस एकदम आराम से निकलेगा आपका। ये देखिए ये बर्फ़ी कितनी सॉफ्ट बनी है और बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट पीस निकला है इसका एकदम सही से। तो फ्रेंड्स, इस रक्षाबंधन आप अपने भाई को अपने हाथों से बनी हुई मिठाई खिलाइए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, अपने व्यूज़ दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।